हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टो आप चैनल कार दुनिया दोस्तों हुंड़ेई अपनी क्रेटा में सबसे ज़्यादा चेंजिस करती रहती है और कहली जे हुंड़ेई की सबसे ज़्यादा भिकने वाली SUV भी हुंड़ेई क्रेटा है ये दोस्तों, आज मैं आपको चेक कराने जा रहा हूँ हुंड़ेई क्रेटा का S variant जो की Base E, उसके उपर EX और उसके उपर आता है ये वाला variant S और इस variant में काफी सारे अच्छे features हुंड़ेई क्रेटा में cover होने लगते हैं इसी वाज़े से ये variant भी एक तरीके से काफी popular है डीजल और पेट्रोल दोनों में आपको ये गाड़ी मिलेगी 6-speed manual transmission पे प्रेजेट में इस गाड़ी का exorum cost है पेट्रोल का 13,5900 उपीज जो की UP में कमपसरी charges insurance RTO और TCS add कर दे तो पड़ती है लगभग 15,14,000 उपीज की डीजल का exorum cost है 14,51,700 उपीज ये हो जाती है UP में onward एप्रोक 16,81,000 उपीज की तो चलिए latest updated Hyundai Creta S variant आज मैं आपको चेक कराने जा रहा हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी के front look की देखिए हुड़े क्रेटा में इसके जो नीचे वाले दो variants है उसमें chrome की grill नहीं आती है इसके upper variant पे जब जाएंगे तब आपको DRLs मिलेंगी बाकी starting के तीन variants पे positioning light मिलती है जो की दिखती है DRLs की तरह DRLs का मतलब होता है daytime running light यानि कैसे गाली start करिए automatically on हो जानी चाहिए इसके लावा headlamps चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ इसी variant पे जो है कुछ इस तरीके के wheels मिलेंगे यह style wheels है जो की actual में देखिए यहाँ पे यह wheel caps है बड़िंग का looks कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि यह alloy का feel दें alloy का look दें बाकी wheel size यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं 205-65R 16-inch के wheels मिल जाएंगे बाकी indicators सभी variants में based होड़ दीजे बाकी सब में जो है वो mirrors पर ही दिये हुए हैं इस variant की भी जो outside mirrors है दोस्तों यह आपको open close manual करने पड़ेंगे service adjustment जो है glasses का वो आप electrically कर सकते हैं बाकी टॉप पे देखिए तो roof rails आप चेक कर लीजे यहाँ पे और यह roof rails भी जो है वो भी इसी variants से start होती है इसके नीचे वाले दोनों variants में roof rails नहीं मिलती है चलिए आगे इस गाली के back side में और back से आप चेक कर लीजे यहां पे भी कुछ ऐसी चीजे हैं जो इस गाली को अपर साइट पर ले जाती है क्योंकि इस variant पे rear wiper and defoggers मिल जाता है अगें इसके नीचे यह दोनों feature नहीं आते हैं बाकी reverse parking camera भी दोस्तों आपको इसी variant से मिलता है sensors आप पीछी के दरफ चेक कर सकते हैं और LED tail lamps दोस्तों यही वाला variant कवर करता है यानि इससे नीचे दो पर आते हैं bulb based tail lamps तो आप लेगें बहुत सारे features जो है वो S variant कवर करने लगता है बहुत सारे features जो हैं यहां पर मिल जाते हैं S variant पर अभी तो मैंने आपको exterior दिखाया है इंटीर पर देखेंगे बहुत सारी चीज़े आपको मिलेंगी इस गाली पर जैसे कि देखिए फीचर मिल जाता है इस variant से हुड़े क्रेटा में स्टार्ट हो जाता है बाकि अगर हम इंटीर लुक की बात करते हैं तो देखें डूल टून इंटीर अप चेक कर सकते हैं सीटे चेक कर लिए फैबरिक मिटीरिल की है हाइट अग्जस्मेंट ड्राइविंग सीट हुड़े क्रेटा में सभी में आती है चारो पार विंडोस जो है हुड़े क्रेटा में स्टैंडर सभी वैरेंट्स में मिलते हैं बाकि बाटर होल्डर स्पीकर्स यहां पे प्लेस कि कर देता हूं जिसमें रीसेंट्ली दोस्तों बहुत सारे चेंज़े हुए क्रेटा में वैसे भी जैनवरी 2023 से चेंज़े स्टार्ट हुए और काफी सारे चेंज़े इसमें किये गए सबसे अदरा चेंज़े अगर हम बात करते हैं वो सेफटी और पीछे की सिटिंग्स को ल पीछे की सेटिंग्स करेंगे तो देखिए 60-40 इस पर पैटन पर कर दी इससे बेनेफिटी मिल जाता है कि हम लगेज स्पेस को अपने असाब से मैनेज कर सकते हैं और साथ में यहां पर रिकलाइनर फीचर को भी एड किया गया है यानि हलकी सी पीछे की तरफ चली से कमफर्ट लेवल बढ़ा देंगी तो यहां पर इतने सारे चेंजेस हुए और साथ में एजा सेफटी फ्री पॉइंट सीट बेर्स स्टैंडर्ड कर दी गई अब आपको हुंड़े के सभी मॉडल्स पे जो है फ्री पॉइंट सीट बेर्स सारे पैसेंजर से मिलती हैं क्रेटा में दोस्तों इस पेस बहुत अच्छा है क्रेटा को फेमस होने का यह भी कई वीजन है कि इसकी ड्राइविंग बहुत अच्छी और साथ में कमफर्ट लेवल भी बहुत बढ़ा मिलता है यह रेखिए यहां पर आपको इतना जो है लेग रूम मिलता है काफी याप इस पेस है सीटे भी बहुत उंची है तो अराम से मैं पैर को स्ट्रेच कर पा रहा हूं मेरी हाइट है फाइट एट इंच और ड्राइविंग सीट मैंने अपने हाइट के कॉर्डिंग सेट करी हुई है इसके लाबा यहां पर देखिए आपको फॉकेट मिल जाएंगी दोन सेट की तरफ तो यह देखिए 433 लीटर का बुड़ी स्पेस है बाकी मैंने आपको चेक कर आई है यहां पर लगेज स्पेस को अपने साब से मैनेज भी कर सकते हैं इस पेर वील जो है यह देखिए यहां पर आपको तोड़ा सा दिखेगा बाकी वील से स्टील कट पे हैं ब आपको चेक करा दी है अब चलिए बैटे हैं ड्राइविंग सीट में और बाकी फीचर भी बता देते हैं उन्हीं क्रेटा एस वेरेंट के यहां पर आपको चेक काफी सारे फीचर दोस्तों इसमें प्रीमियम वाले मिलते हैं और म्यूजिक सिस्टम देखिए यह म्यूजिक सिम वैसे दिखता है क्योंकि यहां पर आपको जो है नहीं नविगेशन दिया हुआ है नहीं कोई वीडियो प्लेबैक है यह एचटी पैनल पर नहीं है एक नॉर्मल म्यूजिक सिस्टम है जिसमें हम एंडूर अप्ल कार प्ले को कनेक्ट कर सकते हैं वाइफाई के थूरू अगर आपको नविगेशन चलाना है इन एपस के थूरूर। इसके इलावा इसमें चार स्पीकर्स दो ट्यूटर्स मिल जाते हैं और जैसे हम इसमें डिवर्स के लगाएंगे तो आ जाएगा पीछे का कैमरा कैमरा भी इसी वैरेंट से मिलता है इसके नीचा ले वैरेंट म camera नहीं दिया हुआ है और guidelines जो है यह देखे adaptive दे रखें steering movement के साथ यह guidelines move करती है तो यह भी एक अच्छा feature आपको इसमें मिल जाता है AC आगे इन देखिए आप एक premium आ गया क्योंकि automatic climate control वाला AC दिया हुआ है बस temperature को हमें set करना है वो temperature यह cabin पे maintain लगता है बाकि इस side पे एक charging point है यहाँ पे पेंडर लगाने को option है और आगे भी यहाँ पे 12V का accessory socket दिया हुआ है चलिए steering चेक करा देते हैं जिसमें आपको controls audio के मिलेंगे यानि museum के मिल जाएंगे और इस side पे देखिए तो cruise control भी दोस्तों उड़े क्रेटा के इसी variant से सुरू हो जाता है steering adjustable है इसको tilt position पे set कर सकते हैं और cluster की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है काफी सारे features यानि काफी सारी information इसके cluster पे जिसका MID दिया हुआ है इस MID की information को switch करके आपको सब्सक्राइब करेंगे और कुछ चीजों कम यहां से कस्टमाइज अपने साफ से सेट कर सकते हैं headlamp चेक कर लिजे और अटोमेटिक दिया हुए है और पर कर दीजे अंधेरे को सेंस करेंगे और अन हो जाएंगे सेफटी की बारे बताते हैं तो दोस्तों यहां पे सेफटी फीचर बहुत सारे बढ़ाएं गए मैंने बताया टाइम टॉटाइम हुटे क्रेटा में बहुत सारे लीजे इसमें आपको मिलेंगे कुर्टेन एयरबैक्स जो की इधर बी पिलर्ट पे लगें हैं और आगे कि जब सीटे चेक करेंगे तो यहां पे भी देखिए इधर एयरबैक्स दिये हुए हैं तो तो टोटल 6 एयरबैक्स आपको इस गाड़ी पे मिल जाते हैं तो सेफट पे डे नइट फीचर वाला इंसाइड रियर व्यू मिरर है और इस साइड पे जब देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा संग्लास होलडर मैप लाइट्स और देखिए यहाँ पे संवाइजर के बैक साइट पर वैनेटी मिरर है इस साइट में एक टिकेट होलडर बाकी कुल ग्लोब बॉक्स भी दिया हुआ है तो दोस्तों यहां पर उड़ेगी क्रेटा एस वेरियंट में मिलते हैं काफी सारे फीचर्स चलिए अब ट्रांस्पिशन के बारे मौर बताते हैं तो यह सिक्स स्पीड मैनुवल ट्रांस्पिशन पेट्रोल में आपको चेक करा रहा ह पेट्रोल लीजे डीजल लीजे सारे फीचर्स सेम है ट्रांस्पिशन सेम है कोई भी डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा यह सिक्स स्पीड पे आता है और खुबसूरत देखिए आपे ट्रांस्पिशन लीवर रिवर्स गयर लगाने के लिए कुछ इस तरीके से लीवर को का माइलेज क्लेम किया गया है डीजल इंजन भी 1.5 लीटर पे ही बना हुआ है 116 PS का पार मनाता है और 250 NM का टॉर्क इसमें जनरेट होता है 22 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज क्लेम किया गया है डीजल इंजन पे वहीं पे डीजल इंजन में दोस्तों BS6 Phase 2 के आने से DEF य पूस कंट्रोल, आटोमेटिक एसे, पूस स्टार्ट बटन, स्टाइलिस वील्स और भी बहुत सारे फीचर्स ये वाला वेरियंट कवर कर लेता है कैसा लगा उनेकरेटा का S वेरियंट और कैसा लगा हमारा ही वीडियो हमें ज़रू बताइएगा ऐसे और वीडियो दिखन चाहते हैं, उनके नोटिफिकेशन्स चाहते हैं, आपने अगर अभी तक कार दुनिया चैनल को सब्सक्राइब में किया तो फटाफर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजे, तो आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स तुरंत आपको मिल जाएंगे, Thank you.